नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। इस वक्त सीनियर जर्नलिस्ट गैश्वर हमारे साथ मौजूद है। आज चर्चा करेंगे वीआईपी पार्टी के सर्वे सर्वा संस्थापक मुकेश सहनी को लेकर। एक बहुत ही अच्छा विज्ञापन हर जगह देखने को अब मिल रहा है। लगता है कि अब समाज की लड़ाई लड़ने के लिए मुकेश सहनी पूरी तरह तैयार हो चुके हैं।
देखिए, मेरे हाथ में दैनिक भास्कर है, इसके बाद दैनिक जागरण है और इसके बाद हिंदुस्तान है।
हम्म। हम्म।
देखिए, इसमें आज जैकेट विज्ञापन छपा है और मुकेश सहनी इस बात के लिए जाने जाते हैं कि जैकेट विज्ञापन ही छपाते हैं।
हम्म। काफी महंगा होता है।
ठीक है, महंगा और सस्ता तो इस पर हम बाद में आते हैं।
हम्म।
आपने कहा अच्छा विज्ञापन है और समाज की लड़ाई लड़ने को तैयार हैं, लेकिन मुझे ये लगता है कि इन्होंने एक नया राग छेड़ा है जो अति पिछड़ों को तो पसंद आएगा लेकिन समाज में क्लेश भी बढ़ाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए, राजनीति, आजकल राजनीति में अति पिछड़ा, पिछड़ा, दलित, महादलित, ठीक है, आप बातें करते हैं और सबसे शॉर्टकट आप रास्ता निकालते हैं कि आरक्षण बढ़ा दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुकेश सहनी कह रहे हैं जितनी संख्या है हमारी चाहिए उतनी ही हिस्सेदारी।
हम्म।
अरे भाई, हिस्सेदारी से आपको किसने रोका?
हम्म।
बिहार की ही बात करें, पिछले 30 वर्षों में सत्ता किसके पास है?
हम्म। हम्म।
हाँ, 15 वर्ष किसके पास रही? लालू परिवार के पास, 15 साल से अधिक अब नीतीश कुमार के पास।
पिछड़े समाज। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब देखिए, अब वो जमाना चला गया मुकेश सहनी जी कि आप जगन्नाथ मिश्रा से, सत्येंद्र नारायण सिंह से, बिंदेश्वरी दुबे से, महामाया प्रसाद सिन्हा से, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह से, अनुग्रह नारायण सिंह से आप सीटें मांगते थे कि मुझे लड़ने को दो।
हम्म। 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 हम्म।
अब सीटें आप बांट रहे हैं। मैं मुकेश सहनी की बात नहीं कर रहा हूं, जो पिछड़ी जाति, अति पिछड़ी जाति, जो बातें होती हैं, हाँ, जो समाज के लोग हैं।
हम्म। वो समाज के लोग हैं। हम्म।
तो अब भूमिहार ब्राह्मण ये कहता है कि मुझे मेरी सीट दे दो।
हम्म।
अब देने वाला कौन है?
अति पिछड़ा और पिछड़ा।
देने वाला पिछड़ा और अति पिछड़ा है।
हम्म।
तो आप कह रहे हैं हिस्सेदारी।
हम्म।
तो देखिए, अब जो आप कह रहे हैं आरक्षण बढ़ाते चलो, आरक्षण बढ़ाते चलो, आरक्षण बढ़ाते चलो, कितना आरक्षण भाई?
हम्म।
आप यह क्यों नहीं कहते हैं कि हम क्वालिटी एजुकेशन पर जोर देंगे?
हम्म।
आप ये क्यों नहीं कहते हैं कि हम अति पिछड़ा के लिए बेहतर शैक्षिक संस्थान बनाएंगे, उनके लिए बेहतर स्कॉलरशिप शुरुआत करेंगे?
हम्म।
आप उनके जीवन स्तर, क्वालिटी लाइफ को डेवलप करने की बात नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
और आप कहते हैं क्या? बिल्कुल शॉर्टकट पॉलिटिक्स। मुझे मालूम है कि आज जो मुकेश सहनी ने इस विज्ञापन से राग छेड़ा है, अति पिछड़े तो प्रसन्न हो जाएंगे कि 15% और आरक्षण की बात शुरू हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुकेश सहनी अब तक निषाद की बात करते थे, सहनी की बात करते थे, लेकिन आज कर्पूरी ठाकुर के दिन उन्होंने बात कर दी।
हम्म।
देखिए, कर्पूरी ठाकुर पर भी आएंगे।
हम्म।
कर्पूरी ठाकुर को लोग कितना समझते हैं और किस तरीके से शॉर्टकट चल देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कहने का मतलब तो ये है ना कि आरक्षण आरक्षण आरक्षण, इसका मतलब आरक्षण बढ़ाते चलिए और जो Merit वाले हैं वो पकौड़ा तलते रहें।
हम्म। मतलब समाज जात समाज जात समाज जात।
देखिए अब तो Merit वालों को मतलब आप कहेंगे कि जनरल कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं, हम देखिए जनरल कैटेगरी की बात नहीं कर रहे हैं, हाँ, लेकिन जनरल कैटेगरी में जो Merit वाले हैं उनकी बात कर रहे हैं। जब आप सब कुछ आरक्षित ही कर देंगे तो फिर पढ़ने से फायदा क्या?
हम्म। हम्म।
क्या पढ़ने से फायदा है? तो Merit वाले पढ़ाई बंद कर दें जिनके पास Merit है, आ? मतलब उनके लिए यह बदकिस्मती है कि उन्होंने वो उस जात में अपने को पैदा नहीं किया है। आ?
तो मतलब फिर से एक बार ये कास्टिज्म का राग छिड़ने लगा है ना?
नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल जाहिर तौर पर ना कि अब ये है कि जो जनरल कैटेगरी वाले हैं वो पकौड़ा ही तले, हाँ, और क्या बचा है?
बस अब यही बच गया।
जब इतना आरक्षण, इतना आरक्षण, इतना आरक्षण और सिर्फ आरक्षण की ही बात होगी है, तो पढ़ने से क्या फायदा है?
कम नंबर लाएंगे फिर भी सिलेक्ट, वो ज़्यादा नंबर लाएंगे फिर भी पकौड़ा तलेंगे।
हाँ, पकौड़ा ही तलिए, तो आप पढ़ना ही छोड़ दीजिए। जनरल कैटेगरी वाले पढ़ना ही छोड़ दें, पकौड़ा तले।
हम्म।
लेकिन नरेंद्र मोदी कहते ही कहते हैं कि भाई पकौड़ा तोलना भी तो रोजगार है।
हम्म। रोजगार है।
तो पकौड़ा तलना यदि Merit वालों के लिए रोजगार है तो पकौड़ा तलना इनके लिए क्यों रोजगार नहीं है?
हम्म।
आ? तो ये जो आरक्षण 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 की बात हो रही है, अब देखिए मुकेश सहनी का जो विज्ञापन है वह और भी बहुत कुछ कहता है, जो इस बात को दर्शाता है कि आरक्षण जितनी बढ़ती जा रही है उनके भीतर भी संघर्ष बढ़ता जा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
मुकेश सहनी विज्ञापन में क्या कह रहे हैं कि देखिए जब अति पिछड़ी जातियों को श्रेणीबद्ध किया गया तो जो पहली सूची बनी थी, जो मूल सूची बनी थी, बाद में उस सूची में कई जातियों को जोड़ा गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुकेश सहनी का यह विज्ञापन कह रहा है कि जो अति पिछड़ी जातियां ओरिजिनल थीं, जो पहली सूची में थी, उन्हें इस आरक्षण का फायदा मिल ही नहीं रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
मिल किसे रहा है?
हम्म।
मिल उन्हें रहा है जिनका नाम, जिन जातियों का नाम बाद में जोड़ा गया।
हम्म।
अब इन्होंने ये एक आंकड़ा दिया है कि जो बीपीएससी है, बिहार लोक सेवा आयोग, उसका जो चौंसठवां और पैंसठवां, सिक्सटी फोर्थ और सिक्सटी फिफ्थ का जो रिजल्ट आया, तो वे जाति से गिनाए हैं कि देखिए जो पहले जो मूल जाति थी उनके सफल परीक्षार्थियों की संख्या तो बिल्कुल ही कम है, और बाद में जो जातियां शामिल की गई उन जातियों के अभ्यर्थियों की संख्या अधिक है।
हम्म। रिजल्ट है। हम्म। हम्म।
तो देखिए जो मैं कह रहा था कि इसका आशय तो ये हुआ कि जिन अति पिछड़ी जातियों के लिए आपने शुरुआत में आरक्षण दिया था उनके जीवन स्तर, उनके शैक्षिक स्तर को आप उठा नहीं पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब संघर्ष आपके भीतर होगा, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि 15 प्रतिशत बढ़ा दीजिए तो इसके साथ यह भी कह रहे हैं, जो आप बता रहे हैं, जो आंकड़े दिखा रहे हैं, इस आंकड़े से यह समझ में आता है कि जिन्हें सफलता मिली है वो जातियां बाद में जोड़ी गई, और उन जातियों में अधिक कौन है?
हम्म। हम्म। हम्म।
उन जातियों में अधिक है हलवाई, तेली, मतलब आप वैश्य जातियों की ओर आप इशारा कर रहे हैं।
ये बढ़ रहे हैं उधर।
हाँ, तो हमारे कहने का आशय आलोक ये है कि आप 15 प्रतिशत बढ़ा भी दीजिए, तो 15 प्रतिशत बढ़ा भी दीजिएगा तो जो जातियां बाद में जोड़ी गई हैं फायदा उन्हें ही मिलेगा।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
हाँ, जो बुनियादी जातियां थीं उन्हें तो नहीं मिलेगा, क्योंकि उनके जीवन स्तर और शैक्षिक स्तर को ऊपर ले जाने के लिए, अपग्रेड करने के लिए आपने कोई काम नहीं किया।
हम्म। जो मूल मुद्दे थे उनसे अब भटके।
आप क्यों नहीं कहते हैं भाई अति पिछड़ों के लिए स्कूल खोलिए?
हम्म।
हम्म? आप जो कहते हैं उसका मकसद सिर्फ ये है कि जो जनरल कैटेगरी के टैलेंटेड विद्यार्थी हैं वे मुकाबले में और पीछे छूट जाएं, ठीक है ना, उनके पास कोई काम बचे नहीं उन्हें।
हम्म। छूट जाए। हम्म। नहीं गैसो जी, आपको लगता है कि उन्होंने जो मशाल जलाया है, जो भी किया कर्पूरी संकल्प महाअभियान अति पिछड़ों के लिए आपने किया, तो मतलब आप हिस्सेदारी चाह रहे हैं।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
पीछे समाज के जितने नेता है वो बैठ जाएंगे घर पर, वो अब आगे नहीं चलेंगे।
हम्म
आपने तलवार निकाला तो मैं भी तलवार अब निकालूंगा ना।
नहीं देखिए, पिछड़ा और अति पिछड़ा मैं तो कह ही रहा हूं ना कि अब तो देना आपको है, आप किससे मांग रहे हो भाई?
हम्म। हम्म। आप सरकार में शामिल हैं, मंत्री हैं।
भाई अब तो नहीं, मैं मुकेश सहनी की बात नहीं कर रहा हूं।
हम्म।
अब लड़ाई किस बात की होती है? अब बात होती है ए टू जेड की।
हम्म।
पहले सीट कौन देता था कि भाई कौन पिछड़ा अति पिछड़ा लड़ेगा?
हम्म। हम्म।
पहले जगन्नाथ मिश्रा, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह। अब सीट किससे मांगी जाती है? नीतीश कुमार से, तेजस्वी यादव से, आ?
तेजस्वी यादव से, हम्म।
तो उपेंद्र कुशवाहा से, मुकेश सहनी से, आ?
सहनी से, हम्म।
तो जो भी जाती है। अब देखिए कांग्रेस में ठीक है, आप कहते हैं कि थोड़ा सबन है, कांग्रेस से कौन लाना चाहता है बिहार में?
अगर गठबंधन ना हो तो?
अगर गठबंधन ना हो तो, हुँ?
हम्म।
तो आप तो अब देने वाले हो गए हैं, है?
हम्म।
तो जब आप देने वाले हो गए हैं तो आप अपने समाज को क्यों नहीं उठाए, मांग किससे रहे?
मांग किससे रहे हैं? हम्म।
और देखिए बात बात में कर्पूरी ठाकुर की बात होती है।
कर्पूरी संकल्प महाअभियान।
देखिए कर्पूरी ठाकुर को लोग कितना समझते हैं, कितना पढ़े हैं, देखिए मैंने भी बहुत नहीं पढ़ा है, लेकिन मैंने कुछ बुनियादी ज्ञान तो कर्पूरी ठाकुर के बारे में प्राप्त किया है।
हम्म। हम्म।
देखिए कर्पूरी ठाकुर की जिंदगी, कर्पूरी ठाकुर कितने सादगी से अपनी जिंदगी जीते थे और किस तरीके से परिवारवाद के खिलाफ थे।
हम्म। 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 हम्म।
आपको हम एक किस्सा सुनाते हैं।
हम्म।
1985, 1985 लोकदल तब पार्टी थी और चुनाव होने थे, तो लोकदल के टिकट का बंटवारा करने को तब कांग्रेसी बिहार में हुकूमत में थी, टिकट के बंटवारा को राजनारायण, जिन्होंने इंदिरा गांधी को चुनाव हराया था, वे सेंट्रल ऑब्जर्वर बनकर बिहार आए।
हम्म। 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 हम्म।
और टिकट कौन लड़ेगा, कहां से लड़ेगा, इसका फैसला होना था।
हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर की हस्ती कितनी बड़ी आप समझ सकते हैं।
हम्म।
तो तय ये हुआ, जो सूची यहाँ तैयार हुई कि कर्पूरी ठाकुर समस्तीपुर से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे और जो उनके बेटे रामनाथ ठाकुर जो आज राज्यसभा के मेंबर हैं जेडीयू से, वे कल्याणपुर से उम्मीदवार होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सूची राजनारायण ने तैयार की और बहुत ही गुपचुप तरीके से तैयार की।
हम्म। हम्म।
इसके बाद वे एयरपोर्ट के लिए प्रस्थान कर गए थे।
हम्म।
तभी कर्पूरी ठाकुर को किसी ने बताया कि जो लिस्ट तैयार हुई है उम्मीदवारों की, उसमें आपका भी नाम है और आपके बेटे का भी नाम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर को लगा कि ये कैसे हो सकता है कि हम भी चुनाव लड़े और मेरा बेटा भी चुनाव लड़े।
हम्म। हम्म।
आज क्या होता है आपको पता है।
हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर दौड़ते हुए तेजी से एयरपोर्ट पहुंचे और राजनारायण जी से कहा कि आप मुझे वो लिस्ट दिखा दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो राजनारायण तो पहले हिचके, लेकिन कर्पूरी ठाकुर की हस्ती इतनी बड़ी थी, उन्होंने लिस्ट दिखा दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें उन्होंने देखा कि मेरा नाम समस्तीपुर से और बेटे का नाम कल्याणपुर से लिखा है।
हम्म। हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर ने उस लिस्ट में अपना नाम काट दिया और कहा कि मैं चुनाव लड़ने को इच्छुक नहीं हूं।
हम्म। हम्म।
तो हड़कंप मच गया।
कर्पूरी ठाकुर चुनाव नहीं लड़ेंगे?
हाँ, क्यों नहीं लड़ेंगे भाई?
हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर ने कहा कि देखिए, मेरा जो बेटा है उसने पार्टी को समय दिया है, वक्त दिया है, इसलिए मैं उसकी उम्मीदवारी में खलल पैदा नहीं करना चाहता हूं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मुझे यह बात भी पसंद नहीं है कि वह भी चुनाव लड़े और मैं भी चुनाव लड़ूं, तो इसलिए वह चुनाव ही लड़े।
हम्म। हम्म। हम्म।
परिणाम ये हुआ कि बाद में रामनाथ ठाकुर को चुनाव नहीं लड़ना पड़ा कर्पूरी ठाकुर की जिद के कारण, और जो फैसला हुआ और कर्पूरी ठाकुर ही चुनाव लड़े, ठीक है ना, रामनाथ ठाकुर चुनाव नहीं लड़े।
हम्म। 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 नहीं लड़े। हम्म।
तो ये कर्पूरी ठाकुर थे। देखिए अब दूसरा उदाहरण जानिए, कर्पूरी ठाकुर बिहार के चीफ मिनिस्टर थे, यशवंत सिन्हा उनके साथ सेक्रेटेरिएट में थे, भारतीय मतलब हाँ अधिकारी जो बाद में सांसद बने, देश के फाइनेंस मिनिस्टर बने।
हम्म। हम्म। प्रशासन सेवा के अधिकारी हैं। हम्म।
तो जो सीएम सेक्रेटेरिएट था वहां यशवंत सिन्हा के लिए तो चैम्बर था, लेकिन कर्पूरी ठाकुर के लिए चैम्बर नहीं था।
हम्म। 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 नहीं था। हम्म।
किस तरीके से वो जीते थे, बहुत अस्त व्यस्त जीते थे।
हम्म।
और जब वे अपने सीएम सेक्रेटेरिएट में जाते थे तो वे यशवंत सिन्हा की कुर्सी पर धंस जाते थे।
हम्म। हम्म।
यशवंत सिन्हा ने अपनी पुस्तक लिखी है, उसमें इस बात का जिक्र है कि और धंस जाते थे और फाइल इधर उधर बिखरी होती थी, लोग मिलने वाले भी होते थे, तो फैसला और फाइल के निपटारे में वक्त लगता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो कर्पूरी ठाकुर को फाइलों के निपटारे के लिए जो बिहार मिलिट्री पुलिस का फुलवारी में, मतलब जो इलाके में जो वो है, हाँ छावनी है, और वहाँ जो गेस्ट हाउस है वहाँ ले जाया जाता था कि वहाँ वो शांत होकर फाइल को निपटारा कर सके।
हम्म। छावनी है। हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए कर्पूरी ठाकुर की जिंदगी।
हम्म।
यशवंत सिन्हा एक बार कर्पूरी ठाकुर के गांव गए, वहां उन्होंने देखा, मुख्यमंत्री के गांव गए हैं, कि वहां ठीक से बैठने के लिए कुर्सी भी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
कर्पूरी ठाकुर की पत्नी गांव में रहती थी और कर्पूरी जी ने कहा कि यशवंत सिन्हा के लिए चाय बनाओ, तो वो लकड़ी के चूल्हे पर या कोयले के चूल्हे पर चाय बनाने लगी।
हम्म। हम्म। चाय चाय बनाने लगी।
तो ये उनकी जिंदगी थी। पता नहीं इन सब चीजों से लोग क्यों नहीं सीखते हैं।
हम्म।
और देखिए जो सादगी है, समर्पण है, ठीक है ना।
जो सादगी है, जो सिंप्लिसिटी है, समर्पण है, परिवारवाद को आगे ना बढ़ाने की जिद थी,
अब जिद थी। अब देखिए कर्पूरी ठाकुर ने अपनी बेटी की शादी की मुख्यमंत्री रहते हुए, पटना में नहीं की, अपने गांव से की।
हम्म। हम्म।
और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि गवर्नर को भी इनवाइट नहीं किया।
हम्म।
और तमाम जो जिला प्रशासन था उसे इस बात को निर्देशित किया गया कि मुजफ्फरपुर या आसपास कोई जहाज या हेलीकॉप्टर लैंड ना करे, जो कि वे शादी को वीवीआईपी नहीं बनाना चाहते थे।
हम्म। हम्म।
वे शादी को रस्मों रिवाज के हिसाब से, ऐसा नहीं कि परिवार में कोई बगावत थी, कोई चुपके से शादी करनी थी। और जब वे अपनी बेटी को छोड़ने गए तो ट्रेन से गए, और जब पहुंचे बेटी के ससुराल वाले शहर में तो उन्होंने सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने निजी गाड़ी अपने किसी मित्र से मंगवाई। तो देखिए कर्पूरी ठाकुर वो थे। अब कर्पूरी ठाकुर के नाम पर तमाम तरीके की राजनीति। देखिए आज का जो विज्ञापन है मुकेश सहनी को अति पिछड़ों के बीच एक आवाज बना सकता है, वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस विज्ञापन से किसको किसको चुभन होगी यह बात भी समझने की है पॉलिटिकल लेवल पर।
अति पिछड़ा समाज के तो सर्वे सर्वा माने जाते हैं भाई, नेता है।
आप समझ हाँ, आप समझ सकते हैं, ठीक है। और फिर आप देखिए ना कि भाई संजय जायसवाल भी, आप जिसके बारे में कह रहे हैं कि मूल जाति के लोग इस आरक्षण का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, जो बाद में जातियां जुट गई वे लाभ उठा पा रहे हैं, तो 15% आप बढ़ा भी दीजिएगा तो आप जो मूल जातियां थी उसके उत्थान के लिए आप क्या काम कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको यह सोचना होगा। और 30 साल तो आपके हो गए हैं, है? तो क्या आपका एम सिर्फ इतना ही रह गया है कि जो Merit वाले हैं उन्हें पकौड़ा तलने के लायक ही रखें? हम देखिए एक सवाल यह भी करते हैं, बहुत लोगों को अच्छी बात नहीं लगेगी कि जब आप बीमार होते हैं तो आप यह नहीं पूछते हैं कि ये डॉक्टर रिजर्व कैटेगरी का है, यह डॉक्टर बिना आरक्षण वाला है। जो सबसे अच्छा डॉक्टर होता है आप उसके पास ही जाते हैं। तो इसलिए आप अपने समाज को वैसा बनाइए और सिर्फ आरक्षण आरक्षण से पॉपुलर, ठीक है। मुझे पता है कि मुकेश सहनी इस विज्ञापन का यदि इन्होंने पैसा खर्च किया है तो इसका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। और अब तक वे निषाद क्रांति निषाद क्रांति सहनी सहनी की बात करते थे, अब वे अति पिछड़ा जमात में पैठ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या आपका संदेशा यही है कि Merit वाले पकौड़ा तलें? देखिए मेरी बातें कई लोगों को चुभेगी और लोग इसे जात से भी जोड़ देंगे, लेकिन मुझे इसकी चिंता नहीं है। मुझे चिंता इसकी है कि पढ़ाई का योग्यता का कोई महत्व है कि नहीं है, और यदि है, आरक्षण की व्यवस्था लागू है, तो उस पढ़ाई को और उस Merit को और कितना आप नाश करेंगे?
देखिए, जो ज्ञान आपने अर्जित किया है, जो बुद्धि आपने कमाई है, जो विद्या आपने हासिल की है, उसके आधार पर आप आगे बढ़ेंगे या फिर अब जात और समाज की जो लड़ाई एक बार फिर से शुरू हो रही है?
नहीं, एक सीमा तक तो सही है, एक सीमा, हाँ।
हाँ नहीं, सी बढ़ाना चाहिए, ठीक है, होना चाहिए, आरक्षण तो खैर लागू है ही हमारे देश में और रहेगा भी, लेकिन कितना जो Merit वाले हैं उन्हें क्यों दबाया जा रहा है?
हाँ, लेकिन कितना और कब तक?
खैर, कर्पूरी महासंकल्प अभियान में चल पड़े मुकेश सहनी को क्या कर्पूरी ठाकुर ठीक से समझ आ रहे हैं? सिर्फ उनके जमात के, उनके समाज के ही लोग दिख रहे हैं? और क्या इससे जो सवर्ण जाति के लोग हैं, जो Merit वाले लोग हैं, हम सवर्ण जाति ना कहेंगे, हम Merit वाले ही कहेंगे, उन पर एक अच्छा असर इस पर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, नाराज़गी बढ़ती है कि नहीं बढ़ती है, ये भी देखना होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।